नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, आइए आज के आउटसोर्सिंग kache karamchari जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहाँ से क्या खबर आई है। तो सबसे पहली खबर देख लेते हैं दोस्तों, आज यहाँ पर रोहतक भास्कर से सात घंटे तक प्रदेश के 500 कर्मचारियों की नारेबाजी से गूंजा है बिजली दफ्तर। जी हाँ, पूरा मामला आप लोगों को बता दें दोस्तों, ये मुख्य रूप से है कर्मचारियों की नौकरी सुरक्षित न होना। जी हाँ, कर्मचारियों की भले ही वो कौशल रोजगार निगम के तहत काम करते हैं, कर्मचारी खुश हो जाते हैं जैसे उनको कौशल रोजगार निगम में पोर्ट किया जाता है। बहुत सारे कर्मचारी लगातार डिमांड भी उठाए रहते हैं कि भाई उनको कौशल रोजगार निगम में शामिल किया जाए, लेकिन दोस्तों कौशल रोजगार निगम में शामिल न करें या फिर कर लें, एक समस्या लगातार बनी रहती है और वो है रोजगार की सुरक्षा। तो कौशल रोजगार निगम में भी रोजगार की सुरक्षा नहीं है। यहाँ पर इक्यानवे कर्मचारियों को हटाए जाने का दोस्तों ये मामला है जो कौशल रोजगार निगम के तहत लगे हुए थे। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे, अनुबंधित बिजली कर्मचारी संघ की अगुवाई में प्रदेश भर के 500 कर्मचारियों ने मंगलवार को बिजली निगम के दफ्तर पर सात घंटे तक नारे लगाए, लेकिन इनके नारों का अफसरों पर कोई असर नहीं पड़ा, सिर्फ आश्वासन दिया गया। दरअसल बिजली निगम की सब डिवीजन एक और सब डिवीजन दो में कौशल रोजगार निगम के अंतर्गत काम करने वाले इक्यानवे कर्मचारियों को नौकरी से हटा दिया गया। जी हाँ, हट-, नौकरी से हटा दिया गया इक्यानवे कर्मचारियों को जो कौशल रोजगार निगम के तहत काम कर रहे थे। तो रोजगार की सुरक्षा सबसे बड़ा मुद्दा होना चाहिए। सैलरी हो सकता है आगे पीछे होकर एक महीना, दो महीना, तीन महीने लेट होकर मिल जाए, लेकिन जब नौकरी ही नहीं रहेगी तब दोस्तों वो सैलरी भी कैसे मिलेगी, चाहे वो कम है या फिर ज़्यादा है। तो रोजगार की सुरक्षा सबसे बड़ी बात है, तभी जाकर जो है कौशल रोजगार निगम की कुछ वैल्यू हो सकती है, वरना कौशल रोजगार निगम की वैल्यू भी ठेकेदार की तरह ही हो गई है। उनको भी दोस्तों जैसे ठेकेदार हटा देता था, ऐसे ही कौशल रोजगार निगम के तहत लगे हुए कर्मचारियों को भी हटा दिया जाता है। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे जो कौशल रोजगार निगम के कर्मचारियों को हटा दिया गया है। इक्यानवे कर्मचारियों को इसमें कर्मचारी ठेकेदार के अधीन कंपनी में जाने को मजबूर हो गए हैं। इस मामले में कर्मचारी बिजली निगम के आला अफसरों से लेकर सत्ता पक्ष के जो रसूखदार नेता हैं उनको भी दोस्तों जो है कर्मचारी गुहा, गुहार लगा चुके हैं, ज्ञापन दे चुके हैं, लेकिन रिजल्ट बिल्कुल जीरो है। तो सभी प्रकार के जो नेता हैं, जो बड़े हैं, छोटे हैं, या फिर पक्ष के हैं, विपक्ष के हैं, अधिकारी हैं, सबको दोस्तों एक तरह से नोटिस में सबके डाल दिया गया, बावजूद उसके यहाँ पर रिजल्ट जीरो है। तो कर्मचारी यहाँ पर मजबूर हो गए इकट्ठा होने को और अपनी आवाज़ उठाने को। मांगों की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं, कौशल रोजगार निगम जो के तहत रखे गए कर्मचारियों को रोजगार दोबारा से बहाल किया जाए, बारह जून को हुए समझौते को लागू किया जाए, अट्ठावन साल तक रोजगार सुरक्षित करो, एलटीसी और जोखिम भत्ता दिया जाए। तो रोजगार की सुरक्षा है जो अट्ठावन साल तक, वो सबसे बड़ा मुद्दा होना चाहिए कर्मचारियों के सामने, क्योंकि ये जो परेशानी है लगातार अब आने लगी है। जब स्टार्टिंग में दोस्तों लगाए गए थे कौशल रोजगार निगम में पोर्ट किए गए थे तब तो ठीक है, पोर्ट कर दिए गए, लेकिन अब धीरे धीरे अब जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है, एक साल, दो साल, तीन साल हो चुके हैं किसी को, तो कर्मचारियों को अब हटाना भी शुरू किया जा चुका है। कई जगह से इस तरह की अपडेट आती रहती हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हिसार से देख लीजिए, हड़ताली कर्मचारियों ने नौकरी से निकालने के विरोध में ज्ञापन सौंपा है। जी हाँ, यहाँ पर ये जो कर्मचारी हैं ये हैं दोस्तों जो गुरुग्राम में नगर निगम के जो कर्मचारी थे, सफाई कर्मचारी, जो तीन हज़ार चार सौ अस्सी कर्मचारियों को वापस नौकरी पर रखने के लिए यहाँ पर जो है ज्ञापन सौंपा है। तो तीन हज़ार चार सौ अस्सी कर्मचारी तो कम नहीं होते हैं, लगभग साढ़े तीन हज़ार कर्मचारी जो नौकरी से हटाए गए हैं उनको वापस नौकरी पर रखे जाने की मांग को लेकर ये प्रदर्शन किया गया है। तो किस तरह से बड़ी संख्या में कर्मचारी दोस्तों इस समस्या से जूझ रहे हैं कि रोजगार की सुरक्षा नहीं है। सिरसा में भी आप लोग देख पाएंगे एस के एस यानी कि सर्व कर्मचारी संघ जिला कमेटी ने गुरुग्राम के तीन हज़ार चार सौ अस्सी कर्मचारियों के समर्थन में डीसी को सौंपा है ज्ञापन। तो तीन हज़ार चार सौ अस्सी जो कर्मचारी हटाए गए हैं ये एक काफ़ी बड़ा मुद्दा है और लगातार इसको सर्व कर्मचारी संघ उठा रहा है। यहाँ पर इन्होंने अपनी पूरी की पूरी कार्यप्रणाली जो है दर्शाई है कि भाई किस तरह से ये पूरे महीना अपने जो है कार्यक्रम चलाएंगे। बारह दिसंबर, फिर तेरह तारीख को, चौदह तारीख को, इस तरह से लगातार अलग अलग विभागों की है, चाहे वो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे हरियाणा गवर्नमेंट पीडब्ल्यूडी है, बिजली विभाग है, सिरसा से यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे रोडवेज विभाग है। तो अलग अलग जो विभाग है यहाँ पर सभी अपनी अपनी यहाँ पर मीटिंग करेंगे और जो है ज्ञापन सौंपेंगे कि यह जो है अपनी तैयारी कर रहे हैं। हिसार से ही यहाँ पर अपडेट है भाई बारह की ललकार रैली में कर्मचारी दिखाएंगे अपना रोष। तो बारह तारीख को करनाल में ललकार रैली भी कर्मचारी संघ करने जा रहा है। हरियाणा कर्मचारी महासंघ अपनी मांगों को लेकर इन्होंने यहाँ पर बताया है कि लगातार दोस्तों जो है ये आवाज़ उठा रहे हैं अपने जो अधिकारों के लिए, आवाज़ को आगे तक भी पहुंचा चुके हैं, ज्ञापन सौंपे जा चुके हैं, लेकिन कोई भी रिजल्ट इनका सामने नहीं आता है, मात्र आश्वासन ही दिए जाते हैं और समस्याओं का समाधान नहीं किया जाता है। दूसरी तरफ रेवाड़ी में यहाँ पर दोस्तों जो आशा वर्कर है इनको पाँच से छः महीने का वेतन नहीं मिला है। जी हाँ, रेवाड़ी भास्कर से अपडेट मिल रही है, पाँच माह से नहीं मिला है बकाया मानदेय। आशा यूनियन ने डीडीपीओ को सौंपा है ज्ञापन। तो किस तरह से कर्मचारी परेशान है आप लोग देख पाएंगे, पाँच से छः महीने का इनको मानदेय नहीं मिला है। वहीं दूसरी तरफ मानदेय जारी करने की मांग को लेकर यहाँ पर जिला उपायुक्त और सीएमओ के मार्फत सरकार को ज्ञापन भेजा गया है। उन्होंने कहा कि आशाओं को मानदेय के साथ श्रमिक का दर्जा भी दिया जाए, ईएसआई की सुविधा दी जाए, ग्रेच्युटी का लाभ भी दिया जाए और जो घोषणाएं की गई थी आशा वर्करों के लिए सरकार के द्वारा उन घोषणाओं को लागू किया जाए। कैथल से राजौंद अपडेट है, यहाँ पर देख लेते हैं। सरकार ने मांगे नहीं मानी तो चौदह व पंद्रह दिसंबर को पेन डाउन टूल डाउन हड़ताल होगी। जी हाँ, पेन डाउन टूल डाउन यानी कि अपना जो है जो ये काम करते हैं कर्मचारी, यानी कि जो अपने कह सकते हैं भाई हथियार ही त्याग देंगे अगर ये जैसे कि कर्मचारी हैं जो अपने संसाधन है जिससे वो काम करते हैं वो सभी त्याग देंगे अगर इनकी जो है मांगे नहीं मानी गई तो। और चौदह पंद्रह दिसंबर को ये हड़ताल, बड़ी हड़ताल का यहाँ पर दोस्तों जो है आह्वान कर रहे हैं अगर इनकी मांगे नहीं मानी गई तो। तो कर्मचारी संघ है जो सर्व कर्मचारी संघ पूरे हरियाणा प्रदेश में जो प्रदर्शन कर रहा है अपनी मांगों को लेकर। यहाँ पर झज्जर से अपडेट है, विभिन्न मांगों विभागों के कर्मचारियों ने मांगों को लेकर सरकार के खिलाफ किया है प्रदर्शन। तो अलग अलग विभागों के कर्मचारी है वो जुटे हुए हैं और जो है बड़े लेवल पर जो है प्रदर्शन कर रहे हैं। सर्व कर्मचारी संघ के नेतृत्व में कर्मचारी संगठन ने तहसीलदार के माध्यम से निकाय मंत्री कमल गुप्ता के नाम ज्ञापन सौंपा है। तो अधिकारियों को ज्ञापन दिए जा रहे हैं। लंबे समय से जो है बार बार हड़ताल करनी पड़ रही है कर्मचारियों को, लेकिन रिजल्ट जैसा कि आप लोगों को पता है हमेशा की तरह जीरो ही नजर आता है। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.